Good afternoon, dear students. In Structure and Bonding Part 10, we will be doing applications of hyperconjugation. आप सभी का स्वागत है। इससे पहले की क्लास में हमने पढ़ा कि Hyperconjugation क्या होता है, कितने प्रकार का होता है। अब हम देखेंगे कि Hyperconjugation के इफेक्ट्स क्या होते हैं। तो सबसे पहले इसमें जो उसके इफेक्ट्स होते हैं both on physical and chemical properties, दोनों में, में ही इसके प्रभाव। तो हम पढ़ेंगे पहले कि इसका क्या प्रभाव पड़ता है bond length और dipole moment पे, क्योंकि Hyperconjugation भी क्या है, एक किस्म से resonance, और क्योंकि इसमें क्या होता है, resonance होता है तो बॉन्ड, एक बॉन्ड कम हो जाता है या एक बॉन्ड नहीं रहता है। कई बार आइसोवैलेंट में तो सेम रहते हैं, पर एक बॉन्ड, क्योंकि हाइड्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन पेयर जो है वो दे देता है, विद रिजल्ट ये क्या है, वहीं पे बंधा हुआ तो है लेकिन बॉन्ड नहीं है, तो नो बॉन्ड resonance. अब ये बॉन्ड इसमें नहीं है, पर क्या होगा, resonance की सी प्रक्रिया है। एक समय में जो बॉन्ड सिंगल बॉन्ड होगा, दूसरे समय में वो क्या हो गया, डबल बॉन्ड। तो सिंगल बॉन्ड की जो bond length है वो कितनी आती है, 1.46 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। और होनी चाहिए कितनी, नॉर्मल जो है, जो प्रोपेन में होती है, प्रोपेन में क्या होती है, वो होती है 1.54 एंगस्ट्रॉम। अब ये क्यों चेंज हो गई, क्योंकि डबल बॉन्ड कैरेक्टर एक्वायर कर लिया है। देखिए यहाँ पे ये क्या है, यहाँ सिंगल बॉन्ड, यहाँ पे ये डबल बॉन्ड, तो इन दोनों के बीच की स्थिति आ जाती है यहाँ, क्योंकि बीच की स्थिति कैसे आती है, एक समय में जो सिंगल बॉन्ड है, दूसरे समय में क्या हो गया, वो double bond. As a result हमारे जो bond length आते हैं, जो प्रोपेन में तो जैसे होता है क्योंकि उसमें भी सिंगल बॉन्ड होता है, 1.54 यूनिट्स होता है एंगस्ट्रॉम। अब इसमें क्या हो जाएगा, वो 1.46। कैरेक्टर कैसा है, पार्शियल डबल बॉन्ड है, पार्शियल डबल बॉन्ड होने से, अदरवाइज ये और छोटा होता bond length. तो कहने का मतलब है ये डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड के बीच में इसका bond length आता है। ये इसका एक एविडेंस भी है Hyperconjugation का, जैसे हम पहले resonance में पढ़ चुके हैं। So this is neither a single bond nor a double bond, but the bond length measurement comes to be in between that for a double bond and a single bond.
सिमिलरली अगर हम अगली देखें कैरेक्टरिस्टिक इसकी जो प्रॉपर्टीज में पड़ती है वो है dipole moment. देखिए कोवैलेंट bonding है, कोवैलेंट बॉन्ड्स आप सभी को मालूम है, कोवैलेंट बॉन्ड होते हैं तो कहीं ना कहीं से उसमें मतलब किसी किस्म का कोई चार्ज तो होता नहीं है, पर इसमें यूँ होगा resonance की तरह, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो मूव करेंगे। As a result of this, कैसे क्यों मूव करेंगे, क्योंकि ये अपने इलेक्ट्रॉन पेयर छोड़ देगा तो ये बॉन्ड यहाँ चला जाएगा, ये वाला, तो ये सिंगल बॉन्ड बन जाएगा डबल बॉन्ड, और ये डबल बॉन्ड बन जाएगा single bond. As a result of this एक तरफ आता है नेगेटिव चार्ज और इधर आ जाएगा positive charge. Dipoles, two poles are created, तो दो पोल्स होने से क्या होता है, dipole moment into the distance, charge into the distance. तो dipole moment जो इसका लगभग आता है 2.72। तो दोनों चीजें हम पहले resonance में पढ़ चुके हैं, और क्योंकि ये प्रक्रिया भी resonance की तरह ही है, except this is no bond resonance, तो उसमें भी उसी तरह की इफेक्ट्स होते हैं जैसे कि resonance में होते हैं, जैसे bond length जो है सिंगल और डबल बॉन्ड के बीच का, जो सिंगल होना चाहिए वो अगले क्षण में डबल होने से, तो डबल और सिंगल बॉन्ड के बीच का। Moreover organic compound, no charge, but charge is generated as a consequence of this resonance, so it has a dipole moment. अब अगर हम इसका अगला प्रभाव देखें तो किस पे पड़ता है, वो होता है स्टेबिलिटीज में। स्टेबिलिटीज में हम सबसे पहले देखें alkyl free radical. Free radical कैसे बनते हैं, होमोलिटिक फिशन से। मान लीजिए इसके साथ यहाँ पे एक और कार्बन लगा हुआ है, इनके बीच में कार्बन कार्बन बॉन्ड, एक बॉन्ड का मतलब दो इलेक्ट्रॉन्स, तो जब बराबर बराबर डिवीजन होगा तो हम यहाँ एक इलेक्ट्रॉन चला जाएगा और दूसरे हिस्से में दूसरा। इन अदर वर्ड्स होमोलिसिस होगा, बराबर उसका टूटना होगा, लाइसिस मतलब टूटना, होमो मतलब बराबर, सिमिलर सेम। तो इलेक्ट्रॉन इसके ऊपर रह गया एक, क्या बन गया, फ्री रेडिकल। फ्री रेडिकल अब आप देख रहे हैं इसका ऑक्टेट पूरा नहीं है तो बहुत ही रिएक्टिव होते हैं ये, very reactive species, intermediate reaction intermediates कहलाते हैं। यही रिएक्शन को आगे ले जाते हैं। अब क्या होगा देखिए इसमें स्टेबिलिटीज में अगर हमारा एल्काइल जो फ्री रेडिकल है ये टर्शरी है तो ये सेकेंडरी से ज़्यादा स्टेबल होगा। वो कार्बन जिसके ऊपर ये अकेला इलेक्ट्रॉन है फ्री रेडिकल, अगर वो तीन अल्काइल ग्रुप से लगा हो तो वो क्या कहलाएगा, टर्शरी फ्री रेडिकल। अगर दो से लगा हो तो सेकेंडरी फ्री रेडिकल, और ये क्या है, एक से ही लगा है तो ये प्राइमरी फ्री रेडिकल, मिथाइल भी प्राइमरी फ्री रेडिकल। अब ये फ्री रेडिकल्स में टर्शरी सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है। स्टेबलाइज कैसे होगा, एक तो ऐसे होगा कि यहाँ इलेक्ट्रॉन्स की कमी है तो तीन ये ग्रुप लगे हुए हैं तो इंडक्टिव इफेक्ट से इसको क्या देंगे, इलेक्ट्रॉन्स देंगे।
इलेक्ट्रॉन्स देने से स्टेबलाइज हो जाएगा। पर उससे बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है इसमें जो Hyperconjugation की प्रक्रिया होती है। As a result of hyperconjugation what will happen that different resonance stabilized forms will be present. अब देखिए ये था हमारा सी एच और इधर लगा है सी एच थ्री, इधर भी सी एच थ्री, एक दो तीन, यानी कि क्या हो गया ये हमारा आइसोप्रोपाइल फ्री रेडिकल। अब इस आइसोप्रोपाइल फ्री रेडिकल में क्या हुआ, free radical this is S P two hybridised. अब इसकी अल्फा पोजीशन में कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड लगा है, तो क्या है, इस इलेक्ट्रॉन को अगर एक इलेक्ट्रॉन मिल जाए तो ये एक बॉन्ड बना ले, डबल बॉन्ड, वो एक इलेक्ट्रॉन मिल जाता है, ये एक ये सिंगल इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ से वो इलेक्ट्रॉन्स खींच रहा है इस कार्बन से, ये कार्बन खींचता है इस हाइड्रोजन से, हाइड्रोजन ये इलेक्ट्रॉन इसके ऊपर ये बॉन्ड टूट जाएगा। एज ए रिजल्ट क्या होगा, इस हाइड्रोजन के ऊपर एक इलेक्ट्रॉन रह गया और एक यहाँ आ गया, और इन दोनों के बीच में क्या बन जाएगा, एक डबल बॉन्ड जैसा यहाँ दिख रहा है, और यहाँ रह जाएगा एक सिंगल इलेक्ट्रॉन। मतलब इस फ्री रेडिकल से एक यहाँ क्या जनरेट हो गया, ये भी हाइड्रोजन के ऊपर सिंगल इलेक्ट्रॉन फ्री रेडिकल, और ये सिंगल बॉन्ड जो था एक क्षण में वो दूसरे क्षण केस में चेंज हो गया डबल बॉन्ड में। इस तरह से यहाँ कार्बन फ्री रेडिकल जो है इसके ऊपर अल्फा पोजीशन में यहाँ तीन हाइड्रोजन कार्बन हाइड्रोजन प्रेजेंट है, तो तीन होने से इसके तीन हाइपर कॉन्जुगेटिव फॉर्म बनेंगे। कभी ये इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा, कभी ये एक यहाँ बॉन्ड का फिशन होगा, ये इलेक्ट्रॉन देगा, कभी ये वाला इलेक्ट्रॉन, यहाँ इसने इलेक्ट्रॉन छोड़े तो देखिए ये इलेक्ट्रॉन यहाँ आ गया एक, दूसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ गया और उसने इसके साथ में क्या बना लिया, डबल बॉन्ड। तीन तो ऐसे बनेंगे इससे हाइपर कॉन्जुगेटिव फॉर्म्स या नो बॉन्ड resonance, तीन इससे बनेंगे ये लगे हुए मिथाइल ग्रुप से, हो गए छह, एक ये ओरिजिनल है, हो गए सात। तो इतने सारे resonance stabilised, these are all stable. आप देखेंगे हर जगह एक दो तीन चार कार्बन की वैलेंसी पूरी है। ये हाइड्रोजन यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स छोड़ दिए तो ये फ्री रेडिकल यहाँ। As a result of this, what will happen? Due to so many resonating structures, this tertiary alkyl free radical will be more stable, क्योंकि इसमें तो ऐसे इसकी अल्फा पोजीशन में ऐसे देखिए कितने लगे हैं सी एच, तीन लगे हैं तो तीन तीन छः तीन नौ, ऐसे नौ बनेंगे इससे। जैसे इसमें छः लगे थे तो तीन इधर लगे थे, तीन इधर, तो इससे छः बने ऐसे रेजोनेंस स्टेबलाइज फॉर्म्स, तो इससे नौ बनेंगे। तो ये सबसे ज़्यादा स्टेबल, फिर उसके बाद इसकी स्टेबिलिटी, फिर इसकी स्टेबिलिटी, और क्योंकि इसमें कितने बनेंगे, इसमें तीन बनेंगे इथाइल फ्री रेडिकल में, और मिथाइल में क्योंकि अल्फा पोजीशन में कुछ भी प्रेजेंट नहीं है, कोई भी कार, हमारा कार्बन हाइड्रोजन, तो हालाँकि दोनों ये प्राइमरी हैं, पर ये स्टेबल ज़्यादा होगा एज कंपेयर टू मिथाइल, क्योंकि मिथाइल फ्री रेडिकल में Hyperconjugation की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। Now coming to the relative stabilities of carbocations. Carbocations में भी उसी तरह, क्योंकि कार्बन ये sp2 hybridised है, कार्बोकैटायन का carbon, carbonium ion sp2 hybridised, यहाँ तीन लगे हुए हैं ऐसे अल्फा पोजीशन में कार्बन हाइड्रोजन, तो इसके साथ ये तीन तीन छः तीन नौ, नौ बनेंगे रेजोनेंस स्टेबलाइज स्ट्रक्चर, इसके साथ छः बनेंगे, इसके साथ हमारे तीन बनेंगे, क्योंकि यहाँ देखिए सी एच थ्री, कभी एक हाइड्रोजन ने छोड़ा इलेक्ट्रॉन, कभी दूसरे ने, कभी तीसरे ने। देखें हम यहाँ पे C H three C H two, यह है इथाइल। इथाइल का कैसे बना देखिए, कार्बन में इलेक्ट्रॉन्स की कमी, पॉजिटिव चार्ज, अल्फा पोजीशन में कार्बन हाइड्रोजन है, इलेक्ट्रॉन्स पुल हो रहे हैं यहाँ से, हाइड्रोजन ने इलेक्ट्रॉन पेयर पूरा छोड़ दिया तो यहाँ बन गया ये डबल बॉन्ड, और ये पॉजिटिव चार्ज अब इस हाइड्रोजन पे आ गया। इस तरह कभी ये इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा, कभी ये अपना बॉन्ड पेयर छोड़ेगा, तो बन गए तीन हमारे रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड इस तरह के स्ट्रक्चर्स। ये किसमें था? C H three C H two, C H three C H two यानी कि इथाइल कार्बोनियम आयन। मिथाइल के केस में ऐसा संभव नहीं है। अब वहीं पे हम आए टर्शरी ब्यूटाइल। टर्शरी ब्यूटाइल में तो अनेकों बनते चले जाएँगे, देखिए कैसे, क्योंकि क्या होगा, तीन ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से छूट सकते हैं, कभी कभी यहाँ से, कभी तीन तीन छः तीन नौ। बिसाइड्स दिस इसमें प्लस आई इफेक्ट से इलेक्ट्रॉन्स यहाँ की तरफ खींचेंगे, और सबसे ज्यादा प्लस आई इफेक्ट किसमें होगा? प्लस आई, क्योंकि अल्काइल ग्रुप की टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन्स को देने की। हम्म? हम प्लस आई इंडक्टिव इफेक्ट पहले पढ़ चुके हैं। तो इसमें से तीन तरह से तरफ से इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, तीन मिथाइल ग्रुप से, तो ये पॉजिटिव चार्ज जो है काफी हद तक क्या हो जा रहा है, न्यूट्रलाइज। इसमें आइसोप्रोपाइल में दो जगह से जा रहे हैं, दो एल्काइल ग्रुप से, और इसमें तो सिर्फ एक ही एल्काइल ग्रुप लगा हुआ है। So as a consequence what will happen that our tertiary butyl carbonium ion will be the most stable and methyl carbonium ion will be the least stable. This is in the case of our carbocations or carbonium ions.
Now let us see the relative stability of alkenes. अब हम alkenes को अगर देखें, alkenes में हम कहते हैं ना कि जितनी ज़्यादा सब्सटीट्यूटेड एल्कीन उतनी ही वो ज़्यादा स्टेबल। तो ऐसा क्यों होता होगा? अब देखें इसमें रिलेटिव स्टेबिलिटीज में ये C H three C whole twice C C H C H three, यहाँ दो लगे हैं मिथाइल ग्रुप, यहाँ इसके साथ एक लगा है। अब यहीं पे हम देखते हैं यहाँ भी डबल बॉन्ड के इर्द गिर्द यहाँ एक लगा है, यहाँ भी एक लगा है। तो जहाँ ये दो लगे हुए हैं वो इससे ज़्यादा स्टेबल है। डबल बॉन्ड कैसे पता लगे कि ज़्यादा कित, कौन एल्कीन कितनी ज़्यादा सब्सटीट्यूटेड है? देखिए ये डबल बॉन्ड में हम देखें ना, डबल बॉन्ड में लगे हुए जो कार्बन है उसमें कम से कम हाइड्रोजन होने का मतलब है वो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सटीट्यूटेड। अब इस कार्बन में एक भी हाइड्रोजन नहीं है, completely substituted by the two, C H two C H two होता नहीं तो इथाइलिन, इसके दोनों हाइड्रोजन मिथाइल ग्रुप से सब्सटीट्यूट हो गए। यहाँ एक हाइड्रोजन है, एक सब्सटीट्यूट हो गया बाय मिथाइल ग्रुप। यहाँ देखें, यहाँ इधर भी एक हाइड्रोजन है, इधर भी एक, तो डबल बॉन्ड के इर्द गिर्द कितने हैं? दो हाइड्रोजन। यहाँ डबल बॉन्ड के इर्द गिर्द कितने हैं? सिर्फ एक हाइड्रोजन। तो इसका मतलब ये ज़्यादा सब्सटीट्यूटेड है इसके कंपैरिजन में। और अगर इसके बाद हम इसमें जाएं तो यहाँ डबल बॉन्ड के इर्द गिर्द कितने हैं? ये इधर हैं दो और इधर है एक, तीन हाइड्रोजन, क्योंकि इधर वाले हाइड्रोजन अल्काइल ग्रुप से सब्सटीट्यूटेड नहीं है, तो ये और कम सब्सटीट्यूटेड है। और ये इथाइलिन में कहीं सब्सटीट्यूशन नहीं है, डबल बॉन्ड है, यहाँ भी दो हाइड्रोजन है, यहाँ भी दो, तो ये सबसे कम स्टेबल होगा। जितने ज़्यादा यहाँ मिथाइल ग्रुप्स लगते चले जाएंगे वो उतना स्टेबल होता चला जाएगा। कारण आप समझ गए, डबल बॉन्ड कार्बन का मतलब है ये कैसा होगा, sp2 hybridise. sp2 hybridise में अगर यहाँ CH3 हो तो मतलब ये अल्फा पोजीशन में कार्बन हाइड्रोजन लगा हो तो क्या होगा, Hyperconjugation, Hyperconjugation होगा as a result of this. अब जैसे यहाँ लगे हैं CH3 whole twice, carbon sp2 hybridised, एक CH3 के तीन हाइड्रोजन है तो वो इलेक्ट्रॉन देंगे, एज अ रिजल्ट वो कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बन जाएगा। ऐसे ही दूसरे CH3 के भी इलेक्ट्रॉन्स देंगे और फिर डबल बॉन्ड बना लेगा, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बन जाएगा, यहाँ कार्बन और इस कार्बन के बीच में, क्योंकि यहाँ से ये हाइड्रोजन जो है वो इसको इलेक्ट्रॉन देगा। एज अ रिजल्ट क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन तो ये तो यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ये बॉन्ड पेयर, हम्म, डायपोल भी क्रिएट हो जाएगा साइड बाय साइड Hyperconjugation की वजह से कई नो बॉन्ड resonance स्ट्रक्चर बन जाएँगे। तो जितना ज़्यादा सब्सटीट्यूटेड एल्कीन उतने ही ज़्यादा नो बॉन्ड resonance स्ट्रक्चर बनेंगे, हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर, तो वो उतना ही स्टेबल होगा। अब इस केस में ऐसा संभव नहीं है क्योंकि इस डबल बॉन्ड जो कि ये कार्बन sp2 hybridised है, इसकी अल्फा पोजीशन में कोई कार्बन हाइड्रोजन नहीं है। ऐसे ही इस कार्बन की अल्फा पोजीशन में कोई कार्बन हाइड्रोजन नहीं है, तो इसमें resonance stabilise structure hyperconjugation वाले नहीं बनेंगे, तो ये सबसे कम स्टेबल होगा। क्योंकि हमें मालूम है किसी भी कंपाउंड के जितने ज़्यादा हाइपर कॉन्जुगेटिव फॉर्म्स या कहना चाहिए नो बॉन्ड resonance, वो कंपाउंड उतना ही स्टेबल। अब देखते हैं हम propene, propene C H two C H C H three. अब आप देख रहे हैं ये कार्बन sp2 hybridise, ये भी sp2 hybridise. इस sp2 hybridise की अल्फा पोजीशन में क्या है, CH3 प्रेजेंट है, यानी कि कार्बन हाइड्रोजन। तो क्या करेगा, ये बॉन्ड तो इधर शिफ्ट हो गया, क्यों? क्योंकि इस कार्बन ने यहाँ से इलेक्ट्रॉन पेयर अपनी तरफ खींच दिए, तो ये जो सिंगल बॉन्ड था अगले क्षण ये बन गया डबल बॉन्ड और इस हाइड्रोजन के ऊपर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। तो इस तरह प्रोपीन के तीन बन जाएँगे ऐसे हाइपर कॉन्जुगेटिव फॉर्म। अब वहीं पे अगर हम टू ब्यूटीन में देखें तो ये भी sp2 hybridised है, ये भी sp2 hybridised है। इस sp2 hybridised की अल्फा पोजीशन में तीन कार्बन हाइड्रोजन है, तो ये हाइड्रोजन ने इलेक्ट्रॉन बॉन्ड पेयर अपना छोड़ दिया, ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ आ गए, ये वाले इसके ऊपर शिफ्ट हो गए और इस हाइड्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज आ गया। ऐसे तीन तो इससे बनेंगे हाइपर कॉन्जुगेटिव फॉर्म्स। ऐसे ही इस कार्बन की अल्फा पोजीशन में ये तीन सी एच थ्री है तो तीन इससे बनेंगे। टोटलिटी में कितने हो गए, छह ऐसे resonance स्टेबलाइज स्ट्रक्चर। अब हम देखें टू ब्यूटीन के बाद वन ब्यूटीन, उतने ही कार्बन है, डबल बॉन्ड भी एक है, पर इस केस में डबल बॉन्ड जो है स्थित कहाँ है, वन ब्यूटीन, यहाँ टर्मिनल है। अब ये sp2 hybridise carbon के बगल में तो एक भी अल्फा पोजीशन में एक भी कार्बन हाइड्रोजन सिग्मा बॉन्ड नहीं है, तो यहाँ कोई भी हाइपर कॉन्जुगेटिव फॉर्म नहीं बनेगा। ये कार्बन हाइड्रोजन के बगल में दो, ये कार्बन जो sp2 hybridised है इसके बगल में दो हाइड्रोजन है, तो कभी ये हाइड्रोजन इधर इलेक्ट्रॉन पेयर छोड़ा और उस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया हाइड्रोजन पे, यहाँ बन गया डबल बॉन्ड और ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो गया इसके ऊपर, क्योंकि इस कार्बन की अब टेट्रावैलेंसी पूरी हो गई, क्योंकि इस कार्बन ने इसके साथ डबल बॉन्ड बना लिया। पर इसमें हाइपर कॉन्जुगेटिव फॉर्म कितने बनेंगे, क्योंकि sp2 hybridised carbon की अल्फा पोजीशन में सिर्फ दो ही हाइड्रोजन है और इसकी अल्फा पोजीशन में कोई कार्बन हाइड्रोजन नहीं है, तो इसी के साथ टू, टू बनेंगे हाइपर कॉन्जुगेटिव फॉर्म। तो इसमें तो दो बने, इसमें कितने बने, छह। अब अगर आपको कुछ याद आया, हम कहते हैं ना एलिमिनेशन रिएक्शंस Saytzeffs rule, more substituted alkene is the major product. तो क्या होगा, अगर हमारे अल्कोहल में डिहाइड्रेशन होगा, डिहाइड्रेशन से मतलब OH निकला और H निकला, एक तरफ से H निकला, एक तरफ से OH निकला। ये मान लीजिए है ब्यूटाइल अल्कोहल, तो यहाँ से OH निकल गया, इससे एक H निकल गया, डिहाइड्रेशन डबल बॉन्ड बन गया। वहीं पे अगर आइसोब्यूटाइल मतलब अल्कोहल, मतलब सी एच ओ एच यहाँ पे है लगा हुआ, तो OH में संभावना यहाँ से भी H निकलने की है, यहाँ से भी H निकलने की, जब एच टू ओ बनेगा तो यहाँ से नहीं निकलता, उस केस में हमारा यहाँ से निकलेगा H, यहाँ से OH निकला आइसोब्यूटाइल अल्कोहल में या ब्यूटेन टू ऑल में, और यहाँ से H निकला, क्या बन जाएगा फलस्वरूप टू ब्यूटीन। तो बन दोनों सकते हैं, वन ब्यूटीन भी टू भी, लेकिन टू ब्यूटीन जो है वो ज्यादा स्टेबल है as a consequence of these hyper conjugative form as compare to one butene. तो Saytzeffs rule जो है, रूल ऐसा ही नहीं बन जाते हैं, उसके पीछे कोई लॉजिक होता है। लॉजिक यही है कि इसकी स्टेबिलिटी जो है वो इसके कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा होती है due to hyper conjugative form, and it can be easily assessed by experimental values. Now coming to the ortho para directive influence. अब हम कहते हैं कि अगर बेंजीन रिंग के साथ इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप प्रेजेंट हो, ऐसे ग्रुप प्रेजेंट हो जिसके ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो वो Ortho para directive influence show करते हैं, जैसे कि एन एच टू ग्रुप या सी एल, सब पे लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, या ओ एच फिनॉल है, Ortho पैरा डायरेक्टिंग होता है। लेकिन देखिए जब इसमें अल्काइल ग्रुप लगा, इसके ऊपर तो कोई लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं है ना, तो how does this show, why does it show ortho para directive influence? क्योंकि जब इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा तभी तो Ortho और पैरा पोजीशन इलेक्ट्रॉन रिच होंगी। तो एक तो ये है कि C H three group in general plus I effect show करता है, तो इधर की तरफ को इलेक्ट्रॉन्स देगा तो ये रिंग इलेक्ट्रॉन रिच हो जाएगी। लेकिन उससे कहीं ज्यादा महत्वपूर्ण है इसमें हमारा Hyperconjugation. होगा यूँ कि ये इलेक्ट्रॉन पेयर अगर इधर शिफ्ट हुआ, कैसे शिफ्ट हुआ? क्योंकि ये रिंग ने यहाँ से इलेक्ट्रॉन खींचे कार्बन ने, कार्बन ने लगे हुए हाइड्रोजन से, हाइड्रोजन ने H पॉजिटिव अपना इलेक्ट्रॉन पेयर छोड़ दिया, छोड़ दिया तो इस कार्बन की, अब ये वाले कार्बन की, रिंग कार्बन की टेट्रावैलेंसी पूरी, तो ये वाला इलेक्ट्रॉन पेयर इधर आ गया Ortho पोजीशन में। इधर की Ortho पोजीशन में भी आ सकता है या इधर की Ortho पोजीशन में भी आ सकता है, या ऐसे ही पैरा पोजीशन में भी आ सकता है। ये देखिए जब पैरा पोजीशन में गया तो ये Ortho और पैरा पोजीशन में इलेक्ट्रॉन्स रिलीज हो रहे हैं as a result of no bond resonance. Hence the methyl group is ortho para directing. और अगर आप इसको देखें तो समझ जाएँ कि अगर ये C जो है इसके साथ यहाँ सी एच थ्री लगाओ, यहाँ भी सी एच थ्री लगाओ, यहाँ भी सी एच थ्री लगाओ, उस केस में ये बेंजीन का जो S P two hybridise carbon है इसकी अल्फा पोजीशन में एक भी कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं रह जाएगा। तो हालाँकि प्लस आई इफेक्ट बहुत होगा, टर्शरी ग्रुप लगा, यहाँ टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप लगा हुआ है, प्लस आई इफेक्ट तो होगा, लेकिन Hyperconjugation तो होगा ही नहीं, क्योंकि ये S P two hybridise carbon है, S P two hybridise carbon, इसके यहाँ पे अल्फा पोजीशन पे कार्बन के साथ एक और कार्बन, कार्बन के साथ एक और कार्बन, यहाँ भी कार्बन के साथ एक और कार्बन, क्योंकि यहाँ भी मिथाइल है, यहाँ भी मिथाइल है, यहाँ भी मिथाइल है। एज ए रिजल्ट, जबकि प्लस आई इफेक्ट इतना है लेकिन Hyperconjugation बिल्कुल नहीं होगा। तो ये बहुत हैरानी की बात है, तभी इसी से पता लगा बेकर नेथन इफेक्ट कि जितना ज्यादा ये सब्सटीट्यूटेड उतना कम इसमें hyperconjugation. That is why hyperconjugation works just in the opposite way to that compared to the plus I effect. So as a result इसमें रिएक्शन रेट जो है Ortho para directing, ortho para positions में वो कम हो जाएगा और सबसे ज़्यादा जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो इस केस में रहेगा। जैसा दिख रहा है, एक बार इसने इलेक्ट्रॉन छोड़े, वो Ortho पोजीशन में भी जा सकते हैं या वो पैरा पोजीशन में भी जा सकते हैं। कभी इस वाले हाइड्रोजन ने इलेक्ट्रॉन छोड़े and in this way ortho para positions become electron rich and at the same time a dipole is also generated. इस, इसीलिए हमको Toluene जो है ये Ortho para डायरेक्टिव इन्फ्लुएंस ये शो करता है। तो हम लोगों ने आज क्या-क्या देखा कि Hyperconjugation के कितने महत्वपूर्ण असर होते हैं रिएक्शंस में, उसके bond length में, क्योंकि जो एक क्षण में सिंगल बॉन्ड होता है वही अगले क्षण में वो बॉन्ड डबल बॉन्ड हो जाता है। इसके अलावा हमने ये देखा कि किस तरह से उसमें डाइपोल जनरेट होता है, क्योंकि प्लस और माइनस चार्ज हो गए तो dipole moment आ जाएगा। और इसी तरह एल्काइल free radicals या एल्काइल कार्बोकैटायंस ये क्यों स्टेबल होते हैं, क्योंकि इनमें Hyperconjugation होता है। दोनों ही, चाहे free radicals हो कार्बोकैटायन, इनका कार्बन जो है एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड होता है। जितने ज़्यादा अल्फा पोजीशन में कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड्स प्रेजेंट होंगे उतना ही उसमें ज़्यादा Hyperconjugation होगा। इसी तरह alkenes में, क्योंकि alkenes में कार्बन हमारा एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड होता है, तो उसके साथ में अल्फा पोजीशन में जितने ज़्यादा कार्बन हाइड्रोजन लगे होंगे उतना ही ज़्यादा उसमें Hyperconjugation होगा। तो जितना ज़्यादा सब्सटीट्यूटेड एल्कीन उतनी ही उसकी stability. That is all for today. Thank you.